हाय Students, इसके पहले चैप्टर नंबर 17 का वीडियो आप लोग का जा चुका है। उसमें किसी भी स्टूडेंट को दिक्कत तो जरूर मेंशन करना, कमेंट में आप लोग जरूर मेंशन करना ताकि हमको भी पता चले कि मेरे बच्चों को क्या-क्या परेशानी हो रहा है। ये जो चैप्टर लेके आए हैं MeasurementOfNationalIncome, ये चैप्टर नंबर 18 है। इसके पहले आपका कंसेप्ट ऑफ नेशनल इनकम गया था चैप्टर नंबर 17। और एक बार फिर से बोलेंगे, सारे स्टूडेंट चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। यदि आप चैनल नहीं सब्सक्राइब करते हैं तो आपके पास वीडियो नहीं पहुंचेगा। आप जानते हैं, चाहते हैं कि सारा वीडियो आपके पास पहुंचे तो सबसे पहले आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। और जितना भी कॉमर्स और आर्ट्स का स्टूडेंट है सभी के पास लिंक भेजिए, ताकि सभी के पास जितना भी कॉमर्स और आर्ट, आर्ट्स का जो स्टूडेंट है सभी स्टूडेंट को 90 प्लस कम से कम आ सके। 50 में 50 तो ऑब्जेक्टिव रखा हुआ है। यदि प्ले लिस्ट में सारा चैप्टर का ऑब्जेक्टिव है, चैप्टर नंबर 1 से लेके हम एस बी पी डी बुक से पढ़ा रहे हैं, उसमें टोटल 30 चैप्टर है, 30, 30। चैप्टर नंबर 1 से लेकर 30 तक सारा वीडियो आपका प्ले लिस्ट में मिलेगा। आप लोग जिस वीडियो का ऑब्जेक्टिव चाहिए उस वीडियो का जाकर ऑब्जेक्टिव देख सकते हैं। तो चलिए, ये आपको class 12 का है, ये चैप्टर नंबर कितना है, 18, MeasurementOfNationalIncome। सारे स्टूडेंट को एक बार फिर से बोलेंगे, अधिक से अधिक आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। देखिएगा, ये आप लोग का चैप्टर नंबर कितने से है, 18, MeasurementOfNationalIncome। यहां से भी आपका ऑब्जेक्टिव जो आएगा ना, 2 से 3 नंबर का ऑब्जेक्टिव आएगा। यहां से भी कितना आपका ऑब्जेक्टिव होगा, 2 से 3 नंबर का। और लास्ट में आप लोग का गेस ऑब्जेक्टिव भी भेजेंगे, प्रत्येक सब्जेक्ट का 150। ये जब चैप्टर वाइज होगा ना तो हम 150 से 200 ऑब्जेक्टिव देंगे। सब्जेक्ट वाइज, अकाउंट का 200 ऑब्जेक्टिव, इकोनॉमिक्स का 200 ऑब्जेक्टिव, बिजनेस स्टडी का 200 ऑब्जेक्टिव। इसी दो, यदि ये 200 ऑब्जेक्टिव आप पढ़ लेते हैं तो 30 से 40 नंबर कंफर्म, वही एग्जैक्ट लग जाएगा। अभी सब टाइपिंग हो रहा है। चलिए आते हैं आपको क्वेश्चन नंबर 1 पर। देखिए क्वेश्चन नंबर 1 आपका क्या है, देखिए which method is adopted in measuring national income. National income measure करते समय किस मेथड को एडॉप्ट किया जाता है? प्रोडक्शन मेथड, ये तो होता ही है, income method, expenditure method, all the above. National income निकालने के लिए 3 मेथड होता है, आप लोग पढ़े भी हैं। एक पहला होता है प्रोडक्शन मेथड, दूसरा इनकम मेथड, तीसरा एक्सपेंडिचर मेथड। तीनों मेथड होता है, कोई दिक्कत? चलिए क्वेश्चन नंबर 1 आपका हो गया।
देखिए question number two, which sector is included in an economy. बताइए इकोनॉमिक में तीन सेक्टर होता है, आप लोग जान ही रहे, primary sector, secondary sector, tertiary sector. तो इकोनॉमिक में कौन सेक्टर को शामिल करेंगे? ऑल द अबव, तीनों शामिल होता है। ये भी इकोनॉ पूछा हुआ क्वेश्चन है। बोलेगा कि किस सेक्टर को इकोनॉमिक में शामिल करते हैं, तो primary sector, secondary sector, tertiary sector. कोई दिक्कत? और सारे स्टूडेंट आप लोग पढ़ने पर ध्यान दो, अब कोई अल्टरनेटिव नहीं है। अब हम लोग इतना आप लोग के लिए करें तो आप लोग का भी कुछ करना चाहिए। तो रूटीन के अनुसार पढ़ाई करो, बाकी इधर उधर के चक्कर एकदम से स्टॉप। ट्वेल्थ का एग्जाम दो, उसके बाद जो करना आराम से मन भर करते रहो, लेकिन अभी एकदम से ट्वेल्थ पर हंड्रेड परसेंट फोकस, इधर उधर के एक्टिविटी में एकदम से रोक कर, एक्टिविटी जितना भी बाहर से जो भी हवा चले उस हवा को कंट्रोल करके अभी रखना है, ठीक ना। बोलना है कि अभी नहीं, बस एक महीना का टाइम है, एक महीना के बाद जो करना है करते रहो। चलिए देखिएगा, which service is included in tertiary sector. बताइए टर्सरी सेक्टर में किस सर्विस को शामिल करेंगे? माइनिंग, कंस्ट्रक्शन, एनिमल हस्बेंड्री, इसमें क्या होगा? कम्युनिकेशन। कम्युनिकेशन को शामिल करते हैं टर्सरी सेक्टर में, क्योंकि टर्सरी सेक्टर का ही दूसरा नाम क्या है? सर्विस सेक्टर। ये भी ऑब्जेक्टिव पूछा जाता है कि टर्सरी सेक्टर का सेकंड नाम क्या है, टर्सरी सेक्टर के किस नाम से जाना जाता है? सर्विस सेक्टर के नाम से। चलिए question number four, which one is included in secondary sector? Insurance, manufacturing. Secondary sector में किसको शामिल करेंगे? मैन्युफैक्चरिंग को। चलिए five, which one is included in primary sector. बताइए प्राइमरी सेक्टर में किसको शामिल करेंगे? देखो बिहार बोर्ड में पूछा हुआ है सोलह, बीस, बाईस। ये सब क्वेश्चन को एकदम से कंट्रोल बाबू कर लो। यदि आपको इकोनॉमी, और देखो इकोनॉमिक्स में 95% लाना कोई बड़ी बात नहीं है, चुटकी के कमाल है, बस थोड़ा सा प्रैक्टिस करो। चलिए देखिएगा, which one is included in primary sector? Land, forest, mining, all the, all the, समझा, ऑल दीज, तीनों के तीनों प्राइमरी सेक्टर में शामिल होता है। चलिए क्वेश्चन नंबर सिक्स, देखिए question number six, to include the value of goods and service more than one time while calculating national income is called. जब नेशनल इनकम को काउंट करते समय यदि किसी गुड्स को दो से अधिक बार काउंट कर लेते हैं, यही बोला है to include value of goods and service more than one time, यदि किसी गुड्स और सर्विस को एक से अधिक बार नेशनल इनकम काउंट करते समय शामिल कर लेते हैं तो उसको किस नाम से जानेंगे? Single counting, double counting.
डबल काउंटिंग हम आप लोग को क्लियर बताए हैं कि जब किसी एक गुड्स के वैल्यू को एक से अधिक बार शामिल कर लेते हैं, जैसे raw material, intermediate goods, national income को कैलकुलेट करते समय यदि एक से अधिक बार इसको शामिल कर लेते हैं नेशनल इनकम में, तो इसी को बोलेंगे डबल काउंटिंग। आप लोग याद करो एक टॉपिक में लिखवाए हैं problem of double counting. Problem of double counting मतलब होता है कि जब किसी एक गुड्स के वैल्यू को एक से अधिक बार नेशनल इनकम में शामिल कर लिया जाए तो उसको बोलेंगे डबल काउंटिंग। समझ आ गया? चलिए, कोई भी डाउट हो आप लोग कमेंट में जरूर मेंशन करना। आप लोग हेजिटेशन नहीं, पढ़ने वाला स्टूडेंट किसी से पीछे नहीं छूटता है, सबका दिमाग एक जैसा होता है। कोई स्टूडेंट बोलता है कि वो तो बहुत जल्दी ही याद कर लेता है, ऐसा कुछ नहीं है। वो स्टूडेंट अपने माइंड को ऐसा सेटअप कर दिया है ताकि एक बार देखा याद हो गया। चलिए, which one is components of profit, बताइए इसमें प्रॉफिट का कौन कंपोनेंट्स है? डिविडेंड, ये तो है ही, distributed profits, corporate profit, all the above. इसका सही आंसर क्या होगा? डी होगा। कोई दिक्कत? चलिए next point, which one is included in national income, बताइए नेशनल इनकम में किसे शामिल किया जाएगा? Transfer earning, sale proceed of shares and bond नहीं, ब्लैक मनी नहीं। देखिए नेशनल इनकम में तीनों में से कोई नहीं जाएगा बाबू। नेशनल, इसका सही आंसर क्या होगा? डी होगा। चलिए नेक्स्ट पॉइंट देखिए question number 9, which one is included in calculation of national income, बताइए नेशनल इनकम को कैलकुलेट करते समय इसमें से किसको शामिल किया जाएगा? New fine, new final goods and services, on income of Indian company in abroad, ये भी शामिल करेंगे। Expenses made by foreign tourist in country, इसका सही आंसर क्या होगा? डी होगा। चलिए लास्ट क्वेश्चन आपका है, which of the following is not included in calculation of gross national product, बताइए ग्रॉस नेशनल प्रोडक्ट के कैलकुलेशन में इसमें से किसको शामिल नहीं किया जाएगा? Which of the following is not, याद रखिए जहां जहां नॉट दिख गया यहां पर आप अलर्ट हो जाओ, नॉटे आपको डुबा देगा, ठीक ना। तो जहां नॉट दिखे वहां पर अलर्ट हो जाना चाहिए। Which of the following is not included in calculation of national product, gross national product, purchase and sale of old commodity, intermediate commodity, A and B both, none of the, इसमें से दोनों को शामिल नहीं करेंगे। पुराने सामान को खरीद बिक्री करते हैं तो बताए ना, उसको नेशनल इनकम में शामिल नहीं किया जाता है। इंटरमीडिएट प्रोडक्ट मतलब सेमी फिनिश, इसको भी नेशनल इनकम में शामिल नहीं करते हैं। आपका सही बाबू आंसर क्या होगा?
सी होगा, कोई दिक्कत? ए एंड बी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, लास्ट क्वेश्चन ग्यारह क्या है, देखिए what is G N P deflation, बताइए जी एन पी डिफ्लेशन का क्या फॉर्मूला है। ये देखिए बिहार बोर्ड 2020 में पूछा हुआ है, आइए क्वेश्चन इस बार कंफर्म आएगा hundred percent. What is GNP deflation, GNP deflation के क्या फॉर्मूला होता है, तो देखिए इसका फॉर्मूला हम बताए हुए हैं आपको, क्या formula, notional GNP divided by real GNP into hundred. इसका क्या फॉर्मूला होता है, notional GNP divided by real GNP into hundred. तो इसका सही आंसर क्या होगा, ये होगा। तो देखिए आप लोग का चैप्टर नंबर 18 समाप्त। यदि आप 11 क्वेश्चन पढ़ लेते हैं तो कंफर्म 2 से 3 नंबर आपका लिखा हुआ है, इसी 11 में से 2 से 3 आएगा 100%। मन में डाउट मत रखिए, जो बोले वही करो। एक, एक ही थोड़ा आलस वाला भावना कम, बहुत जितना भी देश चोर टाइप से स्टूडेंट है, कमल में सामने में घुस जाना, दिन में उठना 12 बजे, ये छोड़ दो। अभी ट्वेल्थ है, ट्वेल्थ तो बोलना तो नहीं है, नामे काफ़ी होता है, इंसान को टेंशन देने के लिए ट्वेल्थ नामे काफ़ी होता है। ठीक, सभी को थैंक यू। आप लोग अधिक से अधिक इस वीडियो को शेयर कीजिए, पढ़ाई कीजिए।